योद्या मामले में क्योरेटिव याचिका दाखिल की गई है तो पीस पार्टी ने फैसले पर दुबारा विचार करने की मांग की है 12 दिसंबर को सुप्रीम कोट में पीस पार्टी समेट 19 उनर्विचार याचिकाओं को खारिच किया था तो ये बड़ी खबर इस वक्त की हम आपको बता रहे हैं तो उनर्विचार याचिकाओं को खारिच किया गया था तो लखनाउ से इस वक्त की ये बड़ी खबर सामने आ रहे है जहां पर तो लखनाउ से इस वक्त की ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जहां पर 19 उनर्विचार याचिकाओं को खारिच किया था 12 दिसमर को सुप्रीम कूट ने पीस पार्टी समेट 19 उनर्विचार याचिकाओं को खारिच किया था और अब दुबारा विचार करने की मांग इन याचिकाओं को लेकर तो पीस पार्टी ने पैसले पर दुबारा विचार करने की मांग को लेकर याचिका दाखिल की थी जिसको जटका देते हुए उटने इसे खारिच किया था तो ये बड़ी कबर आपको मलखनों से देरे जहापर आयोध्या मामले में क्योरिटिव याचिका